श्री राधे राधे। भक्तों, जीवन में भगवान के भजन की लगन होनी बहुत जरूरी है। एक बार किसी के हृदय में लगन पैदा हो गई, अर्थात हमें ये करना है, हमें प्रभु की भक्ति करनी, हमको नाम जप करना है, या हमको भगवान के ध्यान में बहुत लगन से लग जाना है, प्रभु की कथा, प्रभु के भक्तों का चरित्र श्रवण करना है, नियम बनाकर सुनना है, कोई दिन खाली नहीं जाने देना है, जप करना है, संसार से मन हटा करके प्रभु में लगना है। इस प्रकार की कोई लगन यदि उत्पन्न हो जाती है तो देवी देवता भी सहायता करते हैं। विशेष रूप से Shri Hanuman Ji या शंकर जी ऐसे दृढ़ निश्चयी साधक की सहायता करते हैं। आप श्रवण कर रहे थे महान संत श्री Raghunath Das Ji महाराज के पवित्र चरित्र को, जिसमें आपने श्रवण किया था कि रघुनाथ चल पड़े थे गंगा स्नान करने के लिए। पीछे से बहुत से लोग गांव के चले थे और एक जगह थी, चलते चलते जहाँ को पहुँचे गुरम्बा गांव, वहाँ संध्या हो गई थी। तो भोजन आदि के बाद विश्राम के लिए जब और लोग लेटे तो जो खास व्यक्ति पीछे चल रहा था मथुरा प्रसाद, वो भी सो गए और वो लोग भी सो गए, लेकिन Raghunath Das Ji नहीं सोए महाराज। बाबा रघुनाथ दास तो जगते ही रहे रात में। फिर उनके मन में आने लगा कि प्रभु मुझे मार्गदर्शन करिए Shri Hanuman Ji महाराज। आधी रात बीत गई, आसन पर ही धीरे से लेट गए, आंखें मुद गईं और झपकी सी आ गई। और झपकी आते ही उन्होंने देखा पवन तनय संतन हितकारी Shri Hanuman Ji महाराज जो संतों के हितकारी हैं, वो रघुनाथ के सम्मुख आकर के कह रहे हैं। स्वप्न में दर्शन मिल रहा था भक्तों। हनुमान जी बोल रहे थे, रघुनाथ तुम लखनऊ जाओ, वहां रॉबर्ट साहब सेनापति है, उसके पलटन में जाकर भर्ती होना।
वो वाजिद अली शाह का योद्धा है। वाजिद अली शाह राम भक्त है। और ये रॉबर्ट साहब सेनापति जो है, ये भी राम भक्त है। उसकी सेना में रोज रामायण का पाठ चलता है, वहाँ तुमको आनंद मिलेगा। और महाराज इतनी आज्ञा दे करके Shri Hanuman Ji महाराज अंतर्धान हो गए। हृदय प्रफुल्लित हो उठा। Shri Hanuman Ji के स्मरण ध्यान में मग्न हो गए रघुनाथ। अपने को कृतकृत्य माना। उन्होंने सोचा कि मुझे हनुमान जी की आज्ञा मिली है, अब यही पालन करना जो आज्ञा उन्होंने दिया है। और प्रसन्न वदन होकर के राम राम रटन में मस्त हो गए। प्रातः समय शौचालय से निवृत्त होकर लखनऊ को सीधे चल दिए। और भक्तों, रघुनाथ जी को, अर्थात जो बाबा रघुनाथ दास बाद में होते हैं उनको, बिना प्रयास किए ही श्वास श्वास में राम राम का जप होने लगा। और उनको सुनाई पड़ रहा है कि मेरे हर सांस में ram naam jap हो रहा है। और मस्तानी चाल से झूमते हुए राम नाम का हर सांस से जप करते हुए, स्वतः जप करते हुए बिना प्रयास के ही लखनऊ नगर में पहुंच गए। पता लगा करके सेनापति रॉबर्ट साहब की पलटन में पहुंचे। सैन्य में केवल ब्राह्मण और क्षत्रिय जात के युवक लिए जाते थे, अन्य जाति का कोई योद्धा रॉबर्ट साहब की सेना में नहीं था। सब जवान भगवान के भक्ति रस से भीने थे, रामायण के परम प्रेमी थे जितने जवान थे वहाँ। कोई भी सेना में ऐसा नहीं था जो रामायण का प्रेमी न हो। कोई ध्यान में मग्न हो, कोई पूजा कर रहा, कोई रामायण पढ़ रहा। कहने के लिए एक फौज थी, लेकिन वो भक्तों की फौज थी महाराज। कोई माला फेर रहा था, कोई रामायण पढ़ रहा, कोई पूजा कर रहा, कोई ध्यान में बैठा है, और कितने ही परस्पर सत्संग में लवलीन थे। इस प्रकार उस पलटन के समस्त वीर धर्मज्ञ और तेजवान थे। इसीलिए तो हनुमान जी ने भेजा था इनको यहाँ। उन्हें देख करके रघुनाथ का हृदय आनंद से भर गया। और फिर उनको याद आया, हनुमान जी ने इसीलिए भेजा मुझको, क्योंकि हनुमान जी का स्वभाव है, यत्र यत्र रघुनाथ कीर्तनम तत्र तत्र कृतमस्तकांजलिम बाष्पवार परिपूर्ण लोचनम मारुतिम नमत राक्षसांतकम। ये हनुमान जी का स्वभाव है भक्तों, जहाँ जहाँ श्री रघुनाथ जी अर्थात भगवान श्री राम का नाम रूप गुण लीला आज का कीर्तन होता है, वहाँ वहाँ बद्धांजलि सिर झुकाए हुए हनुमान जी प्रेमाश्रुलोचन होकर विराजमान होते हैं और बहुत प्रेम से भगवान की कथा को, भक्त भगवान चरित्र को श्रवण करते हैं। हनुमान जी का ये स्वभाव है। और एक वीर ओहदेदार उनके पास आया, रघुनाथ के पास, और पूछा कि तुम कहाँ से आ रहे हो? और महाराज, बहुत आश्चर्य की बात है, वहाँ के जो सैनिक थे इनको देख करके बड़े खुश हुए। उन्हें ऐसा लगा कि कहीं राम जी तो नहीं आ गए, इतना प्रसन्न हुए वो। और उनको लेकर के सेनापति के पास सैनिक लोग गए और साहब जो थे रॉबर्ट साहब सामने बुलवाया और देख करके बड़ा खुश हुआ और पूछा, कहाँ मकान है, कहाँ से आए हो, क्या नाम है, किस जाति को? तो Raghunath Das Ji ने उत्तर दिया कि सीतापुर जिले के पैंतेपुर नाम के ग्राम में मकान है और रघुनाथ नाम है, ब्राह्मण हूँ। पिता का नाम पंडित दुर्गा प्रसाद जी है और साथ मेरे जो आया है ये मेरा भतीजा है, ये नौकरी नहीं करेगा, मैं अकेला ही नौकरी करूँगा, ये तो ऐसे ही चला आया है। इस लड़के को आप किसी के साथ घर वापस भेज दीजिए और मेरा नाम लिख लीजिए, मुझे नौकरी करनी है। क्योंकि इनको आज्ञा मिली थी हनुमान जी की कि पलटन में वहाँ भर्ती हो जाना, वहाँ सब राम भक्त हैं और रॉबर्ट साहब और उनके जो गुरुदेव वाजिद अली शाह, वो सब राम भक्त हैं। और भक्तों, वाहिनीपति जो थे, सेनापति, उस लाने वाले अफसर को आज्ञा दिए कि इनके भतीजे को एक अच्छे सिपाही के साथ भेज दो घर और रघुनाथ को भर्ती कर लो। महाराज, उस रॉबर्ट साहब को भी कोई आज्ञा ऐसी स्वप्न में हो गई थी कि रघुनाथ नाम का जो आ रहा है व्यक्ति, उसको तुम सेना में ले लो। हुक्म मिलते ही सब कार्यवाही हो गई। मथुरा प्रसाद जो साथ में आए थे उनको घर भेज दिया गया और रघुनाथ दास पलटन में रहने लगे। थोड़े ही दिनों में जो कवायद परेड होती थी उसमें प्रथम उत्तीर्ण हुए। साहब बहुत खुश हुआ, वेतन बढ़ गया और ओहदा भी बढ़ गया। आनंद पूर्वक पूजा पाठ भजन सत्संग में समय बीतने लगा। समस्त पलटन में भक्ति सुधारस का अपूर्व स्रोत पहले से भी ज्यादा बहने लगा। ज्येष्ठ मास में जब भर्ती हुए तब से सब छोटे बड़े बड़े और ज्यादा प्रसन्न चित्त होकर रामायण पाठ और सत्संग और नाम जप में लग गए। भक्ति का वातावरण पहले से भी ज्यादा अच्छा हो गया। और माघ में मकर स्नान के लिए कितने ही साथियों ने छुट्टी लेकर प्रयाग चलने की सलाह दी, तो रघुनाथ दास भी तैयार हो गए और पौने दो महीने की छुट्टी लेकर दल बल सहित चल दिए प्रयाग के लिए। और प्रयाग की महिमा तो अपार है भक्तों, को कह सके प्रयाग प्रभाव कलुष पुंज कुंजर मुराऊ। समस्त साथियों के साथ आनंद पूर्वक प्रयाग पहुंचे। गंगा किनारे किनारे कैंप डाले गए थे, वहां जाकर ठहर करके रहा, निवास किया। स्नान ध्यान पूजा पाठ और संत समागम में ही समय बहुत अच्छी प्रकार से आनंद के साथ बीतने लगा। एक दिन मंडली जो संत की थी उसी में दर्शनार्थ गए। दरस परस करते करते मौन व्रतधारी एक तेज पुंज साधु को अपने सम्मुख देखा। बरबस मन उनकी ओर खींच गया और हृदय में सद्विचार उत्पन्न हुआ कि ये मौनी दास जी से श्री राम मंत्र लेना चाहिए। इतना मन में सोच करके उनके चरणों में पड़ गए, जो मौन संत थे उनके चरणों में, और शिष्य बना लेने की प्रार्थना की। तो श्री मौनी दास जी जो थे, जिनका मुख्य स्थान श्रीयुक्त बलदेव दास जी महाराज का था, अर्थात वो मौनी जी महाराज का नाम था बलदेव दास जी। उन्होंने इनकी ओर देख करके प्रसन्नता प्रकट की और श्री राम मंत्र दे करके निहाल कर दिया। बलदेव दास जी इस प्रकार से इनके गुरुदेव हुए। और गुरुदेव जी ने सुंदर नाम इनका रखा रघुनाथ दास। रघुनाथ नाम बचपन में था, अब दास हो गए इसलिए रघुनाथ दास हो गए। संघ के योद्धा लोग बड़े खुश हुए। उस प्रकार से प्रयाग कुंभ में, प्रयाग के माघ मेला में इनका हो गया दीक्षा संस्कार। और कुछ दिन तक गुरु सेवा में रह करके लखनऊ लौट करके पलटन में सत्संगियों के साथ रहने लगे। आप ये मत समझना कि वो फौज थी, वो खान पान गड़बड़ जिसमें होता हो, ऐसा नहीं था। पूरा संत समाज था, भले देखने में सैनिक थे वो लोग। और मुद मंगल में संत समाजू, जो जग जंगम तीर्थ राजू। सख्त संत समाज कहिए अथवा भक्त समाज कहिए, वो एक प्रकार का तीर्थ ही होता है। जगत में चलने फिरने वाला तीर्थ जंगम तीर्थ होता है। जो श्रद्धावान होता है उसको भक्तों संतों का समाज तो सब ही सुलभ, सब दिन सब देशा सेवत सादर समन कलेसा। सभी को सत्संग का अद्भुत लाभ मिलता है, क्लेशों का शमन होता है और समस्त जीवों को सब दिन सब देशों में सुलभ है। ऐसा तीर्थराज प्रयाग है सत्संग। और वो रस बरसता था भक्तों संतों और सत्संगियों के बीच में कि अब कुछ अहंकार भी किसी को रहा हो तो वो भी खत्म हो गया। प्रभु के लिए मन में समर्पण का भाव जागृत हो गया। और भक्तों, बिरला ही कोई पुण्य राशि का व्यक्ति होता है जो प्रभु कृपा से भगवान की भक्ति के लिए ईमानदारी से चलता है। और ऐसे ही थे Raghunath Das Ji महाराज। मस्तानी चाल चाल से चल करके संत मंडप में पहुंचते थे, महात्माओं को देखकर प्रणाम करते थे और बैठते थे विनम्रता से और प्रभु की भक्ति रस में भीगे रहते थे।
भक्तों, त्रेता युग में भगवान श्री राम की सेना में, सेवा में Shri Hanuman Ji थे, ये तो आप पढ़ते ही हैं। किंतु हनुमान जी महाराज लाखों वर्ष व्यतीत हो जाने के बाद भी आज भी ज्यों के त्यों अपने प्रभु राम की सेवा में लगे रहते हैं। राम भक्तों की सहायता करना उनका मुख्य कर्तव्य है। श्री Raghunath Das Ji संत समागम में ऐसे मस्त हो जाते थे कि अपने को ही भूल जाते थे। और एक दिन ऐसी घटना घटी कि संत समाज में बैठे हुए Raghunath Das Ji नौकरी करते हैं बात भूल गए और ध्यानस्थ हो गए, गहरे ध्यान में डूब गए। और महाराज तत्काल ही Raghunath Das Ji के जैसा रूप धारण करके Shri Hanuman Ji महाराज DUTY पर पहुंच गए। इधर Raghunath Das Ji को सत्संग में रात बीत गई, प्रातः समय हुआ तब कथा विसर्जन हुई और नाना प्रकार के विचार करते हुए चल दिए और सैन्य में जा पहुंचे। सेना में अपने सहयोगी नवयुवक योद्धा से कहा कि आज रात में मेरे बदले का पहरा दे करके तुमने बड़ा भारी उपकार किया है, कृपया बताइए मैं इसके लिए क्या सेवा करूं आपकी। तो वो सहयोगी नवयुवक जो था वो सुन करके आश्चर्य में पड़ गया और बोला कि मैंने कब पहरा दिया? अरे मैंने तो केवल आपको सोते से जगाया था और कुछ नहीं। और इतने पर ही DUTY करने वाला जो था मनुष्य वो भी आया और कहने लगा कि मैंने आपको पहरे पर जाते देखा और बदल करके चला गया था, जब आप आ गए तो मैं चला गया था। और तीसरे ने कहा कि जब तुम्हारी DUTY खत्म हुई तो मैंने पहरा बदलवाया और तुम सोने के लिए चले गए, मैं DUTY करने लगा। इस प्रकार महाराज तीन मनुष्यों की सच्ची गवाही से Raghunath Das Ji को पक्का विश्वास हो गया कि Shri Hanuman Ji के सिवा दूसरा कौन हो सकता है जो उनकी जगह पर DUTY दिया है। महाराज जिन वीरों ने इन सब बात बताई थी, जिन एक ने पहरा दिया था, एक जगाया था, एक ने पहरा दिया था, मतलब इनके पहले, और एक तीसरा था जो बाद में पहरा दिया था, उन सब की बातें सुनकर के बड़ा आश्चर्य हुआ Raghunath Das Ji को और वो बड़ा कौतूहल हुआ। उन्होंने विचारा कि इसमें क्या रहस्य था, पता लगाना चाहिए।
संध्या समय श्री रघुनाथ जी के साथ के तीनों योद्धा भी संतों के दरस पर सत्संग को गए। श्री रामचरितमानस आरंभ हुआ पाठ। प्रत्येक चौपाई पर सत्संग की चर्चा छिड़ गई। बड़ा आनंद आया है। इतने में एक संत बोल उठे कि कल रात में भी परमानंद ऐसा रहा कि सारी रात Raghunath Das Ji को यहाँ बीत गई और सवेरे उठ करके यहाँ से गए। इतना सुनते हुए तीनों दंग रह गए, क्योंकि उन्होंने तो वहां DUTY पर देखा था। कुछ देर बाद तीनों जो एक सोते से जगाए थे, एक उनके पहले DUTY पर थे, एक बाद में DUTY पर आए थे, वो तीनों चकित रह गए कि रात भर यहाँ थे। तो महाराज Raghunath Das Ji को सारी बातें जब समझ में आई कि यहाँ तो सब बता रहे हैं कि मैं रात भर यहाँ भाव विभोर दशा में था, ये कह रहे हैं कि वहाँ DUTY पर थे, तो अतिशय प्रेम विभोर हो गए रघुनाथ दास। Raghunath Das Ji के मन में यही बात घूमती रही कि मेरे लिए भगवान राम जी और हनुमान जी को कष्ट उठाना पड़ा। राम जी ने हनुमान जी को भेजा, पलटन में सैनिक बनकर हनुमान जी ने DUTY दी और मैं सत्संग में डूबा हुआ DUTY करना ही भूल गया था। उनकी भक्ति देख करके सारे सैनिक आनंद विभोर होते थे, क्योंकि सब सत्संगी थे। हनुमान जी को भी आनंद आता था और भगवान श्री सीताराम जी को भी आनंद आता था। और महाराज उनकी भक्ति की चर्चा बड़े-बड़े अफसरों में भी हर जगह पहुंच गई। जो सबसे प्रमुख अफसर था उसके पास भी इनकी भक्ति की चर्चा जब पहुंची है तो एक दिन कवायद परेड की परीक्षा समस्त पलटन ने ली और श्री Raghunath Das Ji की कार्य कुशलता देख करके बड़ा खुश हुआ वो और समस्त पलटन का अधिनायक बना करके बोला, रघुनाथ दास हम तुम पर बहुत खुश हैं, अब आप सबसे बड़े यहाँ के पदाधिकारी हुए और सहयोगियों की भी प्रीति बढ़ गई। महाराज भक्तों, राजा लोग एक सत्संगी नहीं होते हैं तो अहंकारी हो जाते हैं, दुर्व्यसनों में फंस जाते हैं, प्रजा के साथ न्याय नहीं करके शोषण करने लग जाते हैं।
तो ऐसे राजाओं का सुधार भी आवश्यक होता है भक्तों। और भिनगागढ़ नाम की स्टेट थी, वहाँ के राजा जो थे वो कुछ गड़बड़ हो गए थे इस प्रकार से, और उनकी शिकायत लखनऊ पहुँची। शिकायत पर शिकायत पहुँचते ही अधिकारियों ने ये विचार करके निश्चय किया कि भिनगागढ़ को फतेह करके अपने अधिकार में कर लिया जाए, जिससे वहाँ की अराजकता अर्थात अन्याय आदि जो किया जा रहा है राजा के द्वारा, उसमें सुधार किया जाए। बस पलटन को तैयार करके भिनगागढ़ पर चढ़ाई करने का हुक्म दिया गया। वीर लोग तैयार हुए, पैदल सिपाही, वीर तोपखाना और रिसाला सब चल दिया। सात दिनों की पैदल यात्रा करके सैन्य दल भिनगागढ़ के किले के कोट के पास पहुंचा। उधर श्रीमान राजा साहब भी अपने वीर सामंतों के साथ सज धज करके हाथी घोड़े रथों पर चढ़ करके चलने लगे लड़ाई के लिए, और दोनों ओर से भयंकर संग्राम छिड़ गया। और इधर तो लड़ाई हो रही है, उधर रघुनाथ दास को रामनवमी का स्मरण हो गया कि रामनवमी आ गई है। तो व्रत की धुनी रह रह करके मन को याद दिला रही थी, इसलिए कुछ देर के लिए युद्ध स्थल से एकांत में जा करके श्री राम सच्चिदानंद घन भगवान का ध्यान किया और स्मरण किया, फिर ध्यान लग गया। और भिनगागढ़ के राजा साहब ने अपने वीर सिपाहियों को ललकारा, तलवारें चमकने लगी। जीवन की आशा त्याग करके भिनगा भूमि की फौज भिड़ गई और सेनापति के वीरों का पैर उखड़ने लगा और रण क्षेत्र से पीछे हटने लगे। ये दशा देख करके श्री रघुपति ने विचार किया कि रघुनाथ तो हमारा ध्यान कर रहा है। भगवान श्री राम जी ने विचार किया कि रघुनाथ तो मेरा ध्यान कर रहा है और उसके साथ के योद्धा भी भागना चाहते हैं। तत्काल महाराज अपने भक्त के विरद की रक्षा करने के लिए श्री हरि अपने भक्त का रूप धारण कर फौज में जा मिले और शीघ्र ही तोपखाने की तोप को चरखों पर चढ़ा दिया और उनका मुंह शत्रु सेना की ओर करके गोला बारूद पर बत्ती लगा दिया। इस प्रकार एक ही व्यक्ति ने तोप चलाकर खलबली बचा दी। हजारों वीर भिनगागढ़ के भागे, कुछ घायल हुए, कुछ मर भी गए। यह अवलोकन करके नृपति दल प्राण लेकर के भागा और सेनापति ने देखा कि अकेले Raghunath Das Ji ही रण क्षेत्र में तोप चला रहे हैं, दूसरा कोई उनका सहायक नहीं। आश्चर्यचकित हो गया कि ये क्या बात है। तोप के गोले ने किला विध्वंस कर दिया। पलटन लौटकर भिनगागढ़ में आ धमकी। घोड़े पर चढ़ा हुआ सेनापति आया और राजा को बांधकर अपने खेत में ले गया। गढ़ पर विजय वैजयंती की ध्वजा फहराई गई। रघुनाथ रूपी भगवान विजय लाभ करा के अंतर्धान हो गए, क्योंकि रघुनाथ वास्तव में Raghunath Das Ji तो भगवान के ध्यान में डूब गए थे और उनकी जगह भगवान श्री रघुनाथ अर्थात श्री राम जी ने ये सैनिक का रघुनाथ का रूप धारण करके किया था कार्य। और इस प्रकार से विजय रघुनाथ दास की हुई और फिर उसके बाद राजा को दयापूर्वक छोड़ दिया। भगवान श्री राम ने राजा को दंड नहीं दिया। जो बिगड़ गया था अपने कर्म के मार्ग से उसको ठीक कर दिया, दंडित नहीं किया, क्योंकि वो संत के कार्य पर करने आए थे ना, तो संत स्वभाव से ही प्रभु ने लीला की थी। Raghunath Das Ji ध्यान से अलग हुए तो घबरा कर रणभूमि में भागे और वहां दूसरा ही दृश्य देखने में आया। विचार में पड़ गए और सोचने लगे कि मुझसे भारी अपराध हुआ, सेनापति मुझसे सख्त नाराज होगा। और महाराज जाकर के देखा वहां तो विजय प्राप्त हो चुकी है और सब लोग Raghunath Das Ji की जय जयकार कर रहे हैं। और महाराज सेनापति, मुख्य सेनापति आया और बोला, डियर रघुनाथ दास, मैं तुमको धन्यवाद देता हूँ, तुमने हमारी लाज रख ली, अपनी नौसेना को अर्थात नौसैन्य को खूब बचाया। अरे तुमने हमारे, तुमने इतना वीरता का कार्य किया है कि तुम्हारी मर्दानगी देखकर मैं बड़ा खुश हूँ। बड़ा सेनापति बोल रहा है रघुनाथ दास को, और रणभूमि में जो कौशल तुमने दिखाया वो प्रशंसनीय है। ऐसा कहता हुआ वो खिलखिला कर हंसने लगा और सब वीर आनंद विभोर हो गए। और महाराज रघुनाथ दास तो चकित हैं कि वो तो DUTY किए ही नहीं और मेरी प्रशंसा हो रही है, मैं तो अपराधी हूँ, मैं तो युद्ध में ही नहीं आया, मैं तो प्रभु के ध्यान में लीन था। भक्तों, इस तरह से अपने भक्त की लाज बचाने के लिए स्वयं भगवान श्री राम ने लीला की थी और भगवान राम की लीला को समझ समझ करके आनंदित हो रहे हैं रघुनाथ जी, Raghunath Das Ji महाराज के साथ। इस प्रकार की भगवान श्री राम की लीला हुई भक्तों। फिर जीवन में परिवर्तन होता है उनके, वो एक सैनिक से फिर भक्त अर्थात संत बन जाते हैं। उस चरित्र को आप कल श्रवण करेंगे। आज भगवान श्री राम उनके भक्त को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।